नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं psychology Shiksha Hindi YouTube channel. Basic term in research methodology की व्याख्यान श्रृंखला में आज हम लोग descriptive and inferential statistics का अध्ययन करेंगे। पिछले व्याख्यान में आप लोगों ने research के सामान्य संप्रत्यय के बारे में अध्ययन किया, साथ ही आप लोगों ने देखा कि जनसंख्या क्या होती है और प्रतिदर्श क्या होता है। साथ ही आप लोगों ने research को एक स्पष्ट शब्दों में परिभाषित किया कि research is the scientific and systematic search for pertinent information a specific topic. मित्रों, अनुसंधान क्या है, इन बातों को स्पष्ट कर लेने के पश्चात आप लोगों ने देखा। मित्रों, इस व्याख्यान सीरीज के दूसरे व्याख्यान में आप लोगों ने जनसंख्या तथा प्रतिदर्श का अध्ययन किया, जिसमें आप लोगों ने एक उदाहरण के आधार पर समझा कि जनसंख्या क्या होती है, प्रतिदर्श क्या होता है। जनसंख्या और प्रतिदर्श या अन्य चीजों को जिन लोगों ने नहीं देखा है तो आप पिछले व्याख्यान देख सकते हैं, या तो आपको इन व्याख्यान के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आइए हम लोग बात करते हैं कि जब हम जनसंख्या पर कोई अध्ययन करते हैं तो उससे प्राप्त निष्कर्ष को पैरामीटर कहते हैं और सैंपल पर प्राप्त निष्कर्ष को स्टैटिस्टिक्स कहते हैं। दोनों की अपनी अलग-अलग विशेषताएं होती हैं। पैरामीटर जो कि शत प्रतिशत शुद्ध होता है और सांख्यिकी में पर्याप्त शुद्धता का अभाव होता है, क्योंकि जनसंख्या एक बड़ा समूह होता है जिसकी अपनी एक निश्चित विशेषताएं होती है और वह सामान्य रूप से वितरित होता है, जिसे नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड कहा जाता है। वहीं प्रतिदर्श जो कि उसका एक प्रतिनिधि छोटा समूह होता है और जितने भी सांख्यिकीय गणनाएं होती हैं, जितने भी अनुसंधान के निष्कर्ष निकाले जाते हैं, वो अधिकतर प्रतिदर्श पर ही होते हैं। इसीलिए जो प्रतिदर्श से प्राप्त आंकड़े होते हैं वह सांख्यिकी कहलाते हैं। आइए अब हम देखते हैं कि सांख्यिकी के क्या अलग-अलग प्रकार होते हैं। चूंकि पिछले व्याख्यान में हमने बताया था कि पॉपुलेशन फाइनाइट हो या इनफाइनाइट, सैंपल लार्ज हो या स्मॉल हो, या बहुत सारे ऐसे क्राइटेरिया बताते हैं कि आगे की जो स्टैटिकल एनालिसिस होगी वो किस प्रकार की होगी या उस पर कौन से स्टैटिकल एनालिसिस लगेगी, ये सारी निर्धारित करता है कि हमारे पास जो सैंपल है वो किस प्रकार का है। चूँकि हम सांख्यिकी विद्या शाखा की बात करें तो स्टैटिक्स को मुख्य रूप से वहाँ दो भागों में बांटकर अध्ययन किया जाता है। एक को सैद्धांतिक सांख्यिकी कहा जाता है और दूसरे को अनुप्रयुक्त सांख्यिकी। सैद्धांतिक सांख्यिकी जहाँ पर नए सिद्धांतों तथा नियमों का प्रतिपादन किया जाता है, वहीं अप्लाइड सांख्यिकी एक ऐसी सांख्यिकी होती है जहाँ पर हम व्यवहारिक जीवन में प्रयुक्त होने वाली सांख्यिकियों का प्रयोग करते हैं। आइए यहाँ पर चूंकि हम सोशल साइंसेस की बात करते हैं तो हम यहाँ पर व्यवहारिक सांख्यिकी की ही बात करेंगे। तो अगर हम सांख्यिकी को प्रकारों की बात करें तो यह मुख्य रूप से यहाँ पर दो प्रकारों की बात करते हैं, वर्णनात्मक सांख्यिकी तथा अनुमानित सांख्यिकी। Descriptive statistics and inferential statistics, जैसा कि आप नाम से भी समझ सकते हैं, वर्णनात्मक सांख्यिकी यानी कि ऐसी सांख्यिकी जो वर्णन करती है और अनुमानित सांख्यिकी ऐसी सांख्यिकी जो अनुमान लगाती है। आइए समझते हैं, वर्णनात्मक सांख्यिकी एक ऐसी सांख्यिकी को कहा जाता है जो किसी एक प्रतिनिधि प्राप्तांक के आधार पर समूह के समस्त प्राप्तांकों का वर्णन। इसका उद्देश्य संख्याना संख्यात्मक तत्वों का साधारण ढंग से वर्णन करना होता है। दोस्तों, यह एक ऐसी सांख्यिकी होती है जो किसी एक प्रतिनिधि प्राप्तांक के आधार पर, जब भी आप किसी प्रतिदर्श से प्राप्तांक प्राप्त करते हैं तो बहुत सारे प्राप्तांक निकल कर आते हैं। अब उन सभी प्राप्तांकों का एक साथ एक्सप्लेनेशन, एक साथ वर्णन करना कठिन होता है, इसलिए उसका एक प्रतिनिधि प्राप्तांक निकाल लिया जाता है, उसी के आधार पर उसका वर्णन किया जाता है। एक साधारण उदाहरण से अगर तो अगर किसी क्लास में यदि उपलब्धि परीक्षण या शैक्षिक सत्र के अंत में टेस्ट लिया जाए, टेस्ट में आप देखेंगे कि सभी बच्चों का भिन्न-भिन्न प्राप्तांक प्राप्त होगा। इन प्राप्तांकों को यदि हम जल्दी समझना चाहें तो हम इन सभी प्राप्तांकों का मध्यमान ज्ञात कर सकते हैं और उसी के आधार पर हम कह सकते हैं कि हमारे क्लास का जो औसत रिजल्ट रहा है वो फला रहा है। इस आधार पर हम एक ही प्राप्तांक के आधार पर समस्त प्राप्तांकों का वर्णन कर सकते हैं, क्योंकि वह मध्यमान एक ऐसा प्राप्तांक होता है जिसके इर्द गिर्द सभी प्राप्तांक पाए जाते हैं। उसी तरह से विचलनशीलता जो यह बताती है कि जो प्राप्तांकों का फैलाव है वह किस प्रकार का है। वर्णनात्मक सांख्यिकी का एक बहुत ही स्पष्ट उदाहरण आज के समय में आप देख सकते हैं, क्योंकि आज सभी के मोबाइल में आरोग्य सेतु ऐप डाउनलोड हुआ है।
आप उसमें जब कोविड अपडेट में देखते हैं तो आपको एक ग्राफ दिखाई देता है। वहीं आप कुल संक्रमित व्यक्तियों की, स्वस्थ व्यक्तियों की तथा मृतक व्यक्तियों की ग्राफ कैसे ऊपर नीचे हो रहा है ये देख सकते हैं। साथ ही साथ में उसका परसेंटेज भी दिया रहता है कि अगर किसी दिन विशेष में जितने संक्रमित लोग हुए हैं वह कुल जनसंख्या का कितना प्रतिशत है, यानी कि यह प्रतिशत एक तरह का वर्णनात्मक सांख्यिकी का भी उदाहरण है। आइए हम अनुमानित सांख्यिकी की बात करें तो अनुमानित सांख्यिकी हमें यह बतलाती है कि एक प्रतिदर्श के प्राप्तांक के आधार पर हम जनसंख्या को किस हद से किस हद तक परिभाषित कर सकते हैं और उसके बारे में अनुमान लगा सकते हैं। जैसा कि आप पिछले व्याख्यान में इस बात को समझ सके हैं कि बहुत सारे ऐसी समस्या होती है जिसके कारण हम जनसंख्या पर अध्ययन न करके प्रतिदर्श पर अध्ययन करते हैं। जब हम प्रतिदर्श पर अध्ययन करते हैं तो जाहिर सी बात है उस प्रतिदर्श पर किया गया अध्ययन के जो परिणाम होते हैं उसको हम जनसंख्या पर लागू करते हैं। तो क्या होता है कि हम प्रतिदर्श से प्राप्त परिणाम के आधार पर जनसंख्या के बारे में अनुमान लगाते हैं, उसे ही अनुमानित सांख्यिकी, यानी कि ऐसी सांख्यिकी जिसके द्वारा प्रतिदर्श आंकड़े के आधार पर जनसंख्या के गुणों के बारे में अनुमान लगाया जाता है, उन्हें प्रायः प्रतिचयन सांख्यिकी कहा जाता है। आप दैनिक जीवन में एक बहुत ही बेहतरीन उदाहरण से इसे समझ सकते हैं। जैसे यदि कोविड नाइन्टीन के कुछ लक्षण अगर आप में दिख रहे हैं तो अवश्य ही उसका परीक्षण किया जाएगा। परीक्षण करने के लिए आपके शरीर से बहुत ही कम मात्रा में ब्लड निकाला जाएगा और फिर उस ब्लड की जांच की जाएगी। उस बहुत ही थोड़ी मात्रा में प्राप्त किए गए शरीर के खून से जब यह परिणाम प्राप्त होगा कि व्यक्ति में कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव आया है, तो आप तुरंत ही उसे जनरलाइज कर देते हैं, सामान्यीकरण कर देते हैं, या पूरी जनसंख्या यानी कि उस व्यक्ति के शरीर के समस्त खून की विशेषताओं का अनुमान लगा लेते हैं। यानी कि शरीर से लिया गया एक छोटा सा एक बूंद खून जो कि क्या है, उस समस्त खून या जनसंख्या का प्रतिदर्श मात्र है। अब उस प्रतिदर्श की विशेषताओं के आधार पर आप ये दावा करेंगे, आप ये भविष्यवाणी करेंगे, आप ये अनुमान लगाएंगे कि व्यक्ति में जो खून है यानी कि जो पूरी जनसंख्या है वो सभी जनसंख्याओं में कोरोना पॉजिटिव के लक्षण हैं। यानी कि अनुमानित सांख्यिकी क्या है कि एक प्रतिदर्श से प्राप्त आंकड़ों के आधार पर जनसंख्या का अनुमान लगाती है। आइए वर्णनात्मक तथा अनुमानित सांख्यिकी को और भी स्पष्ट करने के लिए हम इनमें कुछ विभिन्नताएं या इनके कुछ अंतर की बात करें तो जैसा कि हम अर्थ के आधार पर अगर देखें तो किसी एक प्रतिनिधि प्राप्तांक के आधार पर समूह के समस्त प्राप्तांकों का वर्णन करती है descriptive. वहीं जब हम अनुमानित सांख्यिकी की बात करते हैं तो प्रतिदर्श के आंकड़े के आधार पर जनसंख्या के गुणों के बारे में अनुमान लगाती है। जैसा कि आप अगर उदाहरण के द्वारा यह समझें तो बहुत ही आसानी से स्पष्ट हो जाता है। दूसरे अंतर की बात करें तो हम उद्देश्य की बात करें तो जो वर्णनात्मक सांख्यिकी है उसका उद्देश्य होता है कि जो प्राप्त आंकड़े हैं उनका साधारण ढंग से वर्णन किया जाए, जबकि प्रतिदर्श जो अनुमानित सांख्यिकी का जो उद्देश्य होता है वह प्राप्त आंकड़ों से निष्कर्ष निकालना होता है, यानी कि जो प्रतिदर्श के जो आंकड़े हैं उसके आधार पर फाइनली निष्कर्ष निकालते हैं, यानी कि जनसंख्या के बारे में परिकल्पना करते हैं। साथ ही कॉज इफेक्ट रिलेशनशिप देखते हैं, यानी कि अगर प्रतिदर्श में ये परिवर्तन आया है तो वह अवश्य ही जनसंख्या में भी वही परिवर्तन होगा। अगर हम उपयोगिता की बात करें तो वर्णनात्मक सांख्यिकी सतही विशेषताओं का वर्णन करता है, जबकि Inferential statistics किसी घटना के घटने की संभावना को व्यक्त करता है, साथ ही उस मानक त्रुटि की भी बात करता है जो प्रतिदर्श और जनसंख्या के अंतर को प्रदर्शित करता है। अगर हम सांख्यिकी गणनाओं की बात करें तो वर्णनात्मक सांख्यिकी में जो गणनाएं प्रयुक्त होती हैं वह है केंद्रीय प्रवृत्ति की माप, विचलनशीलता की माप, मेजर्स ऑफ रिलेटेड पोजीशन के साथ अन्य मापें सम्मिलित होती हैं। वहीं हम अनुमानित सांख्यिकी की बात करें तो वहां पर टी टेस्ट यूज करते हैं, एफ टेस्ट यूज करते हैं तथा एनोवा। परिणाम प्रस्तुतिकरण की अगर बात करें तो वर्णनात्मक सांख्यिकी चार्ट, ग्राफ, वर्गीकरण और टेबल आदि से परिणामों को प्रस्तुत करती है। जैसा कि कोविड नाइन्टीन के आरोग्य सेतु ऐप में उसके अपडेट में ग्राफ देख पाते हैं, जबकि Inferential statistics सार्थक स्तर की बात करता है कि प्रतिदर्श से जो जनसंख्या में अंतर आएगा या जो डिफरेंस आएगा वो सार्थकता के किस स्तर पर अनुमान लगाया जाता है, 99 सार्थकता स्तर पर होगा या 95। अंत में हम प्रतिदर्श के आकार की भी बात करते हैं। वर्णनात्मक सांख्यिकी का प्रयोग एक छोटे प्रतिदर्श पर होता है, जबकि हम Inferential statistics का प्रयोग बड़े प्रतिदर्श पर भी आसानी से कर सकते हैं। इन बातों को स्पष्ट करने के पश्चात हम यह भी देखने का प्रयास करेंगे कि वर्णनात्मक सांख्यिकी तथा अनुमानित सांख्यिकी में किन-किन सांख्यिकी विधियों का प्रयोग किया जाता है। जैसा कि आपको पहले भी बताया गया है कि जो सांख्यिकी विधियां प्रयुक्त होती हैं उनकी अपनी निश्चित कसौटी होती है, निश्चित क्राइटेरिया होती है। उसी क्राइटेरिया के आधार पर विभिन्न सांख्यिकीय प्रविधियां प्रयुक्त की जाती हैं। वर्णनात्मक सांख्यिकी में जो सबसे प्रमुख या सबसे सर्वाधिक प्रयोग में लाई जाने वाली सांख्यिकी है उसे कहते हैं मेजर्स ऑफ सेंटर टेंडेंसी, यानी केंद्रीय प्रवृत्ति की माप। केंद्रीय प्रवृत्ति की माप जिसके अंतर्गत तीन मापें प्रचलित हैं, मध्यमान, मध्यांक तथा बहुलक। यह एक ऐसे मापक हैं जो समस्त आंकड़ों का वर्णन करने में सक्षम होते हैं, यानी कि जो भी आंकड़े होते हैं उसका एक संख्यात्मक मध्यमान होता है, संख्यात्मक मध्यांक होता है और एक ही संख्यात्मक बहुलक होता है, और उन्हीं के आधार पर हम क्या करते हैं, समस्त आंकड़ों का डिस्क्रिप्शन करते हैं, उनका वर्णन करते हैं। दूसरी सांख्यिकी प्रविधि प्रयोग में लाई जाती है वो मेजर्स ऑफ वेरिएबिलिटी, यानी कि विचलनशीलता की माप, जो यह बताती है कि जो प्राप्तांक हैं वो एक दूसरे से कितना वेरी करते हैं, कितना फैलाव रखते हैं या कितना दूरी रखते हैं। जितना अधिक फैलाव रखते हैं उतना ही उनमें अंतर पाया जाता है, या कहा जाएगा उनमें उतनी अधिक त्रुटियां पाई जाएंगी। मध्यमान के जो जितने नजदीक होगा वह उतने ही शुद्धता से उस आंकड़ों का वर्णन करता है। इसके बाद दूसरा वर्णनात्मक सांख्यिकी का उदाहरण है ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन, यानी कि आंकड़ों को सतही रूप से या बहुत फास्ट अगर हम वर्णन करना चाहें तो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन एक बहुत ही उपयोगी सांख्यिकीय प्रविधि है जो वर्णनात्मक सांख्यिकी में प्रयुक्त होती है। दूसरा मेजर्स ऑफ रिलेटेड पोजीशन, यानी कि स्थिति सूचकांक का अध्ययन हम वर्णनात्मक सांख्यिकी में करते हैं। स्थिति सूचकांक जैसे परसेंटाइल रैंक, परसेंटाइल, यानी कि किसी एक प्राप्तांक की पूरे प्राप्तांकों में स्थिति का सूचक होती है, स्थिति का वर्णन करती है, यानी कि वह किस स्थिति पर है, उसके नीचे कितने प्रतिशत प्राप्तांक हैं और ऊपर कितने प्रतिशत प्राप्तांक हैं। वहीं हम कोरिलेशन कोफिशिएंट की बात करते हैं, यानी कि कोरिलेशन कोफिशिएंट भी वर्णनात्मक सांख्यिकी का ही उदाहरण है जो एक प्राप्तांक के आधार पर विभिन्न चरों के बीच संबंध का वर्णन करती है। वहीं हम एक अंतिम वर्णनात्मक सांख्यिकी की बात करें तो फ्रिक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं, आवृत्ति वितरण की बात करते हैं। आवृत्ति वितरण के आधार पर भी हम विभिन्न आंकड़ों का आसानी से वर्णन कर सकते हैं। इसके अलावा भी बहुत से वर्णनात्मक सांख्यिकी के उदाहरण हो सकते हैं, परंतु जो सर्वाधिक प्रयुक्त होती हैं वो ये हैं। आगे हम लोग अनुमानित सांख्यिकी की बात करें तो यहाँ पर ऐसी सांख्यिकी विधियों का प्रयोग किया जाता है जो अपने प्राप्त निष्कर्ष के आधार पर जनसंख्या का प्रेडिक्शन करते हैं, जनसंख्या का भविष्यवाणी करते हैं। इसमें जो सांख्यिकी विधि प्रयोग में लाई जाती है टी टेस्ट। टी टेस्ट यानी कि दो मध्यमानों के बीच अंतर की सार्थकता ज्ञात करने की एक सांख्यिकी प्रविधि। इससे प्राप्त निष्कर्ष के आधार पर हम भविष्यवाणी कर पाते हैं कि जनसंख्या में क्या डिफरेंट होगा। उसी तरह से एफ टेस्ट जो कि दो से अधिक प्राप्तांकों के बीच मध्य अंतर की सार्थकता ज्ञात करता है, जेड टेस्ट। इसके बाद काई स्क्वायर टेस्ट जो कि प्रत्याशित आवृत्तियों तथा निरीक्षित आवृत्तियों के बीच संबंध को बताता है या उनके बीच सार्थक अंतर की बात करता है। साइन टेस्ट जो कि एक नॉन पैरामेट्रिक टेस्ट है, यह भी अनुमानित सांख्यिकी का उदाहरण है जो प्रत्यक्ष से प्राप्त आंकड़ों के आधार पर जनसंख्या। Friedman test, Wilcoxon test, Mann Whitney U test, Spearman rank order test तथा क्रुस्कल वालिस टेस्ट, ये सभी परीक्षण अनुमानित सांख्यिकी के उदाहरण हैं जो स्पष्ट रूप से किसी प्रतिदर्श के आधार पर जनसंख्या का वर्णन करते हैं। यहाँ पर एक ध्यान देने वाली बात है, Spearman rank order different test और कोरिलेशन कोफिशिएंट दोनों सहसंबंध गुणांक की गणना करते हैं, लेकिन अक्सर परीक्षाओं में या साक्षात्कार में यह अत्यंत ही रोचक प्रश्न बनता है और पूछा भी जाता है कि कोरिलेशन कोफिशिएंट कौन से सांख्यिकी का उदाहरण है, स्पीयरमैन रैंक ऑर्डर डिफरेंट कौन से सांख्यिकी का उदाहरण है। यहाँ पर आपको यह बहुत ही स्पष्ट रूप से जानना होगा कि जो कोरिलेशन कोफिशिएंट होता है वह descriptive स्टैटिस्टिक्स होती है और Inferential statistics के अंतर्गत स्पीयरमैन रैंक ऑर्डर डिफरेंट। आज की video में बस इतना ही। आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में अवश्य बताइएगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक करिए, शेयर करिए और अधिक से अधिक लोगों तक यह वीडियो पहुंचाइए ताकि अधिक से अधिक लोग इसे देख सकें। अगली video में हम किसी और कंटेंट के साथ उपस्थित होते हैं, तब तक के लिए विदा लेते हैं। आपका यह वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।